हेलो दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। ज्योतिष के सौ योग की श्रृंखला में आज हमारा दूसरा वीडियो। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे anapha yog. anapha yog चंद्रमा के ऊपर आधारित होता है। इसकी परिभाषा, चंद्रमा से द्वादश भाव में यदि कोई ग्रह हो और द्वितीय भाव में कोई भी ग्रह ना हो तो anapha yog बनता है। अब यहाँ हम तीन चीजें हमने देखनी है। अगर हम इसको जन्म कुंडली में चेक करना चाहते हैं, सबसे पहले चंद्रमा, उसके बाद द्वितीय और द्वादश भाव क्या होते हैं, और उसके बाद कौन से ग्रह इन्वॉल्व हैं। तो सबसे पहले अपनी कुंडली में आप चेक करिए कि चंद्रमा कहाँ पर है। वहां पे चंद्र या च या इंग्लिश में है तो एमओ मून लिखा होगा। तो चंद्रमा कुंडली में कहीं भी हो सकते हैं इन बारह के बारह भाव में से। अब द्वितीय और द्वादश भाव क्या होता है? जब भी हम गिनती करते हैं तो हम जहां भी चंद्रमा है वहां से आपने शुरू करना है। अगर चंद्रमा यहां पर है तो हम चंद्रमा को एक गिनेंगे और द्वितीय भाव यानी कि दूसरा भाव इसका अगला भाव होगा, और द्वादश भाव यानी कि बारहवां भाव चंद्रमा से पिछला भाव होगा। अब चंद्रमा कुंडली में कहीं और भी हो सकते हैं। अगर चंद्रमा यहां पर है तो ये दूसरा भाव या द्वितीय भाव और ये द्वादश भाव या बारहवां भाव। अगर चंद्रमा यहाँ है तो ये द्वितीय भाव और पीछे वाला द्वादश भाव। इसी तरह से कहीं भी चंद्रमा प्लेस्ड हो, आप द्वितीय और द्वादश भाव देखिए, एक भाव चंद्रमा के आगे और दूसरा भाव चंद्रमा के पीछे वाला। अब इनमें तीसरा पार्ट है कि ग्रह होना चाहिए कोई ना कोई द्वादश भाव में, यानी कि अगर चंद्रमा का एग्जाम्पल हम इस जगह का लेते हैं, अगर चंद्रमा कुंडली में यहाँ है तो ये द्वादश भाव है, तो इस द्वादश भाव के अंदर कोई ग्रह होना चाहिए और द्वितीय भाव खाली होना चाहिए। अब कौन से ग्रह हैं? यहां पर हम सूर्य, राहु और केतु को नहीं लेते हैं, कृपया याद रखिए, केवल इन पांच ग्रह को लेते हैं, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र और शनि को। तो इन पांचों में से कोई एक या एक से ज्यादा अगर चंद्रमा से द्वादश भाव में हो, जहां भी चंद्रमा हो उससे एक भाव पहले, इनमें से एक या एक से ज्यादा ग्रह हो और चंद्रमा का अगला भाव खाली हो तो anapha yog बनेगा। अब इस योग की बहुत वैरायटी होती है, तीस इकतीस वैरायटी बन जाती है। वो कैसे बनेगी कि यहाँ पर अगर मंगल होंगे तो अलग प्रभाव आएगा, बुध होंगे तो अलग प्रभाव आएगा, बृहस्पति होंगे तो अलग प्रभाव आएगा, इस तरह से प्रभाव। या फिर यदि यहाँ पे युति हुई शुक्र और शनि की तो अलग प्रभाव देंगे, बुध और मंगल की तो अलग प्रभाव देंगे। अगर या तीन ग्रह हुए मंगल, बुध, बृहस्पति तो एक अलग प्रभाव आएगा, या चार हुए तो अलग प्रभाव, पांच हुए तो अलग प्रभाव। इस तरह से यह बहुत वेरिएशन बन जाती है, जिसकी वजह से प्रत्येक कुंडली में इस योग का सेम रिजल्ट कभी नहीं होगा, हर कुंडली में अलग-अलग होगा। इसके साथ ही कुंडली टू कुंडली भी ये डिपेंड करेगा कि जिस प्लैनेट की हम बात कर रहे हैं वो कौन सी राशि में बैठा हुआ है। जैसे कि यदि हम यहां पर कंसीडर करते हैं कि ये कुंभ लगन की राशि है, तो यहां पर 11 नंबर लिखा होगा लग्न में, अगर कुंभ लगन का होरोस्कोप है तो, और यहां पर 10 नंबर लिखा होगा। तो 10 नंबर में यदि इस जगह पर मंगल देवता बैठे होंगे तो वो उच्च हो जाएंगे, मगर बृहस्पति देव यहीं पर बैठे होंगे तो वो नीच हो जाएंगे। उसी तरह यदि हम कहते हैं कि चंद्रमा यहां पर प्लेस्ड है और चंद्रमा से अगले भाव में नंबर 8 लिखा है, तो जहां चंद्रमा बैठे हैं यहाँ 7 हो जाएगा और यहां पर 6 हो जाएगा और यहां 5 और ये 4 नंबर की कर्क लगन की राशि बनेगी। तो यहां पर द्वितीय भाव में जहां 6 नंबर लिखा है, यदि यहां पर बुध देवता बैठे होंगे तो वो उच्च होंगे और यदि यहां शुक्रदेव बैठे होंगे तो वो नीच हो जाएंगे। उसी तरह से चंद्रमा कहीं भी और बैठे हो कुंडली के अंदर, आप उनसे अगला और पिछला भाव देखिए। यदि चंद्रमा देवता यहां पर बैठे हुए हैं और इस जगह पर 1 नंबर की राशि है तो यहां 2 नंबर की राशि होगी और यहां पर 8 नंबर का लगन यानी कि वृश्चिक लगन होगा। अब वृश्चिक लगन में यदि चंद्रमा से द्वादश में कोई ग्रह बैठ के योग बना रहा है ये वाला, यदि यहां पर शनिदेव हुए तो यद्यपि ये योग अच्छा बताता है, मगर शनिदेव इस राशि में नीच हो जाएंगे, और यदि मंगलदेव हुए तो मंगलदेव इस राशि में स्वराशि हो जाएंगे। फिर भी ये छठा भाव है जिसका प्रभाव रोग, ऋण, शत्रु, कोर्ट केस, दुर्घटना, मुकदमा इत्यादि का भी होता है, तो उसके रिजल्ट भी आ सकते हैं। तो इसी तरह से हमको सभी भावों में चेक करना चाहिए, तो किस कुंडली में कौन से भाव में है और क्या योग बना रहा है, उसके अनुसार यहाँ परिवर्तन आते रहेंगे। दूसरी चीज, कुंडली में केवल एक योग नहीं बनता है, काफी योग बनते हैं। जहां पर एक तरफ आपके पास anapha yog बन रहा है, वहीं पर कुंडली में और भी 3-4 योग हमको आराम से दिखते हैं। जैसे जैसे हम सीरीज में आगे बढ़ेंगे आप ये योग अपनी कुंडली में देखना सीख जाएंगे। तो इन सभी योग को हमको एक साथ सारे देखकर उसके बाद ही रिजल्ट पर पहुंचना चाहिए। अब anapha yog का क्या रिजल्ट आएगा उसको देखते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जो व्यक्ति anapha yog में पैदा होता है वह देखने में उत्तम होगा, शीलवान होगा, उसको सांसारिक भोग के साधन उपलब्ध होंगे, वह व्यक्ति संतोषी होगा और प्रसन्न होगा, उत्तम वस्त्र धारण करेगा और उसका शरीर स्वस्थ रहेगा। साथ ही साथ यह व्यक्ति समाज में भी प्रतिष्ठित होगा। तो मुझे उम्मीद है आपको anapha yog, उसकी कैसी वेरिएशंस देखनी है और कुंडली में कैसे देखना है ये समझ आ गया होगा। अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।